सफितो मुंडल के गाओं धरमगड बोली में यहां देख सकते हैं आप सप्रे किया जा रहा है एक मेशीन दुआरा सैनिटाइजर का जो सप्रे है यह जो कोरोना वायरिस के चलते जो वैशिक महामारी फैली है पूरे विशव के अंदर जिसने पूरा कहराम मचा रखा है पूरे विशव के अंदर हजारों लोग मर चुके हैं जिसके और इसी को देखते हुए यहां धरमगड गाओं में यहां देख सकते हैं आप मशीन द्वारा सैनिटाइज का सप्रे किया जा रहा है घर घर के अंदर बाहर भी और सारा आप देख सकते हैं पूरे गाओं के अंदर यह सुबह से लगे हुए सुबह साथ वैशे से यह सैनिटाइज का सप्रे चल लाए ताकि गाओं में कोई भी इसी जगह ना बचे जहां ये सैनेटाइज का सपरे ना जा सके तोनों ने बताया कि हमाने हमने बर्तपूर जना है तो उनको हमने परशासन की मदद से उनको शेल्टर उसमें विजवाया है ठीकरी आउस पूरा पैरा दे रहा है कोई भी अनजान वेक्ति को गाउं में गुष समानित हैं लेकिन जो मैंने आपकी कारिया शेली देखी है आप दिन रात करके जब हम आपकी वीडियो देख रहे हैं दिन रात आप कही ना कही एक योदा के रूप में लगे हुए हो तो मेरा आपके माद्यम से पूरी जन्ता को ये अपील है कि मानिय परदान मंत्री जी न लेकिन हमारा आज भी कही ना कही हमने इस पर काबू पाया है तो जो परदान मंत्री जी ने हमारे सामनी अपील की है उसको हम मानते हुए सोशल डिस्टेंसिंग और लोगडाउन का पूरा समर्थन करे तब ही हम हमारे अंदर सची राश्टर भक्ती है अगर आज राश्टर करता हूँ आपके माद्यम से पिट नाक क्रिक जागरू को हो और कोई भी ऐसा व्यक्ती गाउं के अंदर दिखे कि जो जिसे हमने पहले नहीं देखा मैंने पूरे गाउं में कह दिया उसकी रिपोर्ट मेरे को दे मैं उसकी रिपोर्ट प्रशाशन को दूंगा दूसरी बा करें कि जिसको वास्तव में किसी भी चीज की अनाज की या किसी चीज की सभी भाईयों ने एक जुट होकर यह निर्ने लिया है तो जो लंगरा की व्यस्ता आपने किये गुर्दवारा ने तो अब आज वगरा भी लिकवाई है अब आज दिलवाई है हमने लंगर की ववस्ता भी गुर्दवारा में नहीं की उनको कच्चा राशन दिया जाएगा कोई ऐसा परिवार है वो घर में ही बनाए क्यूंकि लंगर से थोड़ी सी एव ववस्ता भी पहलेगी उसमें सोसल डिस्टेंसिंग का जो हमारा बहुआ कहीं ना कहीं उस पर वह ची जाएगी तो जो ऐसा परिवार है उस पूरे का पूरा राशन देंगे क्छा राशन देंगे तो या राशन दिया जारा है गराम बंचार की तरफ से है या गाउं के सेयोग कि तरफ सब्सक्राइब गाओं के लोगों कैसा सहोग मिर रहा है लोक डाउन को लेकर बहुत ज्यादा सहोग है सभी जागरुक है मेरे इसाब से आप अरीजी मानोंगे हमारे पूरे गाओं में चलो दो चार दिन पहले कुछ हुआ थे जिनको अभी इन चीजों की उनको समझाया लेकि क्या हफते में एक बर करना काफी है जो अभी तक हमारे को उपर से अदेश मिला है उसी साब से एक बार होने से काफी फर्क पड़ जाता है दूसरा हरीजी ऐसा है जैजा कि हमने सुना है अगर हम सही रूप से लोक डाउन कर ले बाहर ना निकले तो इसका वाइरस तो बस्त को संदेश दी अपनी होर से सरपंच होने के लाज मैंने पूरे गाव में माईक पर गुर्द्वारा साथ से संदेश दिया है उनको यही संदेश दिया है कि जो भी परशाशन की गाइडलाइन आती है तह दिल से हमें उसे मानना चाहिए जो सोशल डिस्केंसिंग और जो लो लेकर SDM साहब या SHO साहब या किसी से भी बात करते हैं तो तुरंत में उस चीज का पूरा साथ मिलता है तो अन्त में इस सरपंच होने के नाते आज पूरे वीशव को ही कह लो जो विश्यक महावारी फैली है अमारे ग्राउंड वीडिय के चैनल के माध्यम से क्या आप दूर करना है बिलकुल हर घर में राम का नाम लिया जाए जितना हो सके और इस कस्ट को दूर करने की अब भगवान से प्रार्थना करें भगवान इस चीज से हमें निजाद दिलाएगा यही संदेश है शुब-शुब विचार अपने मन में लाएं और राम नाम का जाब कर कि सबी लाइटेब बिलकुल पूर्णुब से बंद करके अपने हाथां में मुवाइल फोन की फ्लेश लाइट लेके खड़े होंगे पूरे नो मंट के लिए इससे क्या संदेश दैगा पहले ठालीब जाने के लिए कहा गया था जिसका पूरा विश्व जिसकी आज नकल कर जागरू करने के लिए अपने देश वाशियों को और प्रधान मंत्री जी की एक बहुत इमार्मिक अपील थी यह उन्होंने कहा है कि जो अंदकार है अंदकार को हमने परकास से जीतना है और एकता का प्रीशा देना यह भी का उन्होंने उसमें हम सब को एक होकर बगवान क के आगे अराधना करनी है वो अपने हाथों से वो कोई दिया बाती टारत जला कर उस भगवान को हमने उसकी आरती करनी है भगवान की कि हे भगवान जो हमारे उपर यह इतना बड़ा कस्ट आया है उस कस्ट को हर ले और हम परानियों को भक्ष दे और यह जो परदान मंत्र लीजी ने अपील किया पूरे गाउं में इसका परचार किया जाएगा और रवीवार को नो वजे नो मिन्ट तक पूरा गाउं इस आग्या का पालन करेगा एक जुटता का संदेश जाएगा इससे और पूरा विश्व आज भारत के संस्कृति के सामने नत्मस्तक है इस वैश वर्ष के सामने इस व्याशिक महारी के चलते जो भी यहां उपाय किये जा रहा है मिस्से बचने के लिए आप क्या कहना चाहेंगे मैं तो यह कहना चाहूंगा कि जो भी हमारे अगरनिया है परदान मंत्री जी ने आज विशव के एक नेता बन कर उब रहे हैं इस करोना महा हमारी से आज विशव आज मोदी जी की रहा पर चलने पहले किसी ने लोगडाउन नहीं किया था लेकिन जब मोदी जी ने लोगडाउन किया तो मोदी जी को देखकर सारे विशव में बड़े बड़े नेताओं ने उनके रहा पर चलका लोगडाउन किया और डवल्यो एच दिखाना चाहेंगे जम मशीन गाउं में लाईगी है धर्मगड में वो उसे पूरी तरह फिर एक बर फिर दुबारा से भरा जा रहा है सुबह साथ वज़े से पूरे गाउं में सैनेटाइज का सपरे किया जा जा रहा है ताकि कोई भी घर एश देखित ना रहे पूरे गाउ सब्सक्राइज किया जा रहा है सरपंच अजीतपाल चठा ने अब यह जैसे बताया कि यह कारे हफ्ते में एक बार अवश्य किया जाएगा और जूरत पढ़ने पर इसे दो बार भी किया जाएगा ताकि इस वैशिक माहामारी से गाउं का लोगों का गाउं का बचाव हो सक आपको पूरी तरह सी दिखाते रहे हैं ग्राउंड मीडे से मैं हरीश कबूर गाउं दरमगड से यहां देख सकते हैं आप गाउं दरमगड में मशीन द्वारा पूरे गाउं को सैनिटाजर किया जा रहा है सरपंच अजीतपाल चठा साथ हैं उनकी टीम साथ है और पूरे लोगी कोई महुला नहीं छोड़ा जा रहा जहां सैनिटाजर ना किया जा रहा हूं आप देख सकते सामने मशीन हैं और यह सरपंच अजीतपाल चठा हैं हैं यह देखिए यह देख सकते हैं आप सारी पूरी तरह से पूरी तरह से पूरे गाउं को कबर किया जा रहा है सैनिटाज से ताकि करोना वाजिसों वैशिक महामारी फैली है जो हजारों लोग मर चुके हैं और सिती दिन पर दिन गबीर होती जा रही है इसी चीज को देखते हुए गाउं धर्मगड के जो सरपंच है जीट पल चथा वो साथ है मशीन के उनकी टीम है साथ स्वीपर है चोकी जा रहा है गाउं के देख सकते हैं पूरे गाउं के अंदर जो है कि भी सरपंच जीट पल चथे ने बताया था ठीकरी प्यारा भी नहीं लगा दिया कि ताकि कोई भी गाउं का आदमी ना तो गाउं से बिना किसी जूरी काम के बाहर जा सके और एप रीचित कोई भी अन्नोन व्यक्ति गाउं में बिल्कुल भी एंट्री बंद कर दी ुए उनको sdm साब और shm से बात हुकि टी उनको shelter तरह उसमें अपना जो सरकारी स्कूल है अपना इजी वहां पर उनको रहने की पूरी वस्ता है उनके खाने की नाने दोने की सारी बहुत बढ़ा वस्ता है उनकी वहां उनको रख दिया गया है उनकी पूरी medical जांच हुई अभी जो यह सेंटर का सब्रेक किया जा रहा है आप ने मिताया कि हफ्ते में एक बार हो गाई है अगर जूरत पड़ती है तो बार बार भार भी करवा जा सकते हैं अगर जूरत पड़ेगी तो दुबारा भी हो जाएगा कोई ऐसी बात देखा आपने गाउं दरमगड में जै परो तरफ से यह देखिया आप यह तो एंगल है तो इन में से सैनेटाइज सप्रे निकल लाए और पूरे गाउं को सैनेटाइज किया जा रहा है कोई गली महोला नहीं छोड़ा जा रहा है पूरी तरह से पूरे गाउं में सैनेटाइज किया जा रहा है तो बने लिए इस शिलागी रिपोर्टिंग के साथ, राउंड-मीडिया के साथ, हम आपको सभी तरह के हालात दिखाते रहेंगे, राउंड-मीडिया से नहीं हरीशकपूर गाउन दरंगण भाली से.